नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, टीवी सीरियल दीवानी में आप सबके लिए एक बहुत बड़े ट्विस्ट की एंट्री आज के इस वीडियो में सुनाने वाला है. अगर आप भी यह टीवी सीरियल रोजाना देखना पसंद करते हैं, तो वीडियो को अभी लाइक कीजिए. दोस्तों, पार्थ के पायल की तरफ आकरशन ने मीरा और उसके रिष्टे को पूरी तरह से खोखला बना दिया है. अब पार्थ, जहां एक और मीरा के रिष्टे से आजाद होना चाहता है, तो वहीं दूसरी और मीरा और पायल एक दुसरे के बहुत जल्द करीब आ जाने वाले हैं. पायल और मीरा के बीच आपसी जड़प होने वाली हैं. पायल को यह जैसे ही मालूम चलेगा कि मीरा पार्थ की बीवी है, तो वो खुद को संभाल नहीं सकेगी. मीरा पर वो हमला कर देगी. मीरा चाहती हैं कि किसी भी तरह पार्थ उसके बड़े भाई गर्व के घटिया चाल में न फंस जाए. एक और अपने ही भाई को वो पागल खाने भरती करने वाला होता है. तो वहीं दूसरी तरफ, उसके मन में आज भी मीरा के लिए एक जगह हाए, जो उस जगह में मीरा को लाना चाहता है. लेकिन गर्व की यह कामना कभी पुरी नहीं होगी. किसी के साथ गलत करके, खुद के साथ अच्छा होने की उम्मीद नहीं करनी चाहिए. मीरा कभी भी गर्व की नहीं होगी. मीरा पार्थ को खुश देखना चाहती है, उसे इस बात का बहुत दुख भी है कि पार्थ उसका नहीं हो सका. पार्थ भले ही उसका नहीं है, लेकिन अपने जीते जी किसी और की नहीं होगी. मीरा यह कसम वो पार्थ के सामने खा चुकी है पार्थ के लाए हुए तलाक के कागज पर मीरा यह काम खा कर साइन कर देती है मीरा भले ही पार्थ को अपने रिष्टे से आजाद कर चुकी है लेकिन उसके पीट पीछे होने वाली साजिश से मीरा उसकी जान बचाने वाली है दोस्तों, मीरा ये पता लगा लेगी पायल पार्थ को अपना इसलिए बनाई है ताकि वो इससे अपना बदला ले सके पायल और गर्व एक दूसरे से मिलकर पार्थ की जिन्दगी बरबाद कर देने के प्लैन में है लेकिन मीरा उनकी ये हचाल कभी पुरी ही नहीं होने देगी दोस्तों देखना बहुत ज्यादा दिल्चस्प होगा कि क्या पार्थ मीरा को दोबारा अपनाता है या नहीं